Hello friends, welcome to food unit. आज बनाएँगे sweets recipe यानी kaju katli. Kaju katli बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक कटोरी काजू, उसी कटोरी से नपा हुआ आधा कटोरी चीनी। काजू को हम मिक्सर जार में डालकर पीस लेंगे। काजू पीसते वक्त मिक्सर को हम थोड़ा थोड़ा चलाकर बंद करके पीस लेंगे। काजू का पाउडर अब हम एक छन्नी से छान लेंगे, जिससे छोटे टुकड़े छन जाए और बड़े टुकड़ों को हम निकाल लें। काजू का पाउडर अच्छी तरह से छन्नी से छनकर निकल आएगा। शेष बचे हुए टुकड़ों को भी हम मिक्सर जार पे पीस कर छान लेंगे। काजू का पाउडर तैयार है। चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे हम लेंगे एक मोटी तली का बर्तन, उस पर डालेंगे चीनी। चीनी में पानी हम चीनी को डुबोने जितना पानी का उपयोग करेंगे और इसे मीडियम से लो फ्लेम में चीनी को पका लेंगे। यह स्टेज सबसे ध्यान देने की है, जहाँ पे चीनी पर हमको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। चीनी को हम तब तक पकाएँगे जब तक ये एक तार की नहीं बन जाए। एक तार का मतलब जब तक ये हम अपने उंगली पर लें और ये चिपके, तब माना जाता है कि ये चीनी एक तार की हो चुकी है। चीनी में उबाल आ रहा है। चाशनी बनाने में लगभग पाँच मिनट का टाइम लगेगा। इस रेसिपी को बनाने के बाद आपको यहाँ पर ये ज़रूर पता चल जाएगा कि ओरिजिनल kaju katli और market की डुप्लीकेट kaju katli में क्या अंतर अंतर होता है। चाशनी हमारी उबल रही है। अब यहाँ पे आपको देखना है कि बर्तन की तली पर चाशनी मोटी मोटी सी लग रही है, यानी हमारी चाशनी पक चुकी है। अब ये स्टेज आ चुकी है जहाँ पे काजू का पाउडर ऐड करना है। market में हलवाई इसी टाइम पर काजू का पाउडर डालते हुए साथ में दूध पाउडर भी यूज़ करते हैं। हम यहाँ पे काजू का पाउडर डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसको। मिक्स करते हुए गैस की फ्लेम को लो रखनी है और जल्दी जल्दी मिक्स कर लेना है। यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच घी, देसी घी का यूज़ करेंगे, जिससे काजू नरम और इसकी परत मुलायम बनती है और ये घी डालने से मिश्रण में शाइन आता है। घी को भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। घी को मिक्स करने के बाद हम काजू के पेस्ट को एक थाली पे निकाल लेंगे, जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए। अगर आपको लगता है कि आपकी पेस्ट काफ़ी टाइट बन गया है तो आपको यहाँ पे एक चम्मच पानी ऐड करके इसे चिकना बनाकर तैयार कर लेना है। अगर पतला है तो आपको और टाइट करना है। मिश्रण हमारा ठंडा हो चुका है। इसे अच्छी तरह पाँच मिनट के लिए स्मूथ कर लेना है, यानी दबा दबा के चिकना कर लेना है, जिससे मिठाई पर क्रैक्स नहीं आएँगे। यहाँ पे लेंगे हम एक पॉलीथीन। पॉलीथीन के अंदर डालेंगे मिठाई का मिश्रण और उसे अच्छी तरह से दबाकर पतला बेल लेंगे। kaju katli बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी मिठाई है। इसे आप बनाकर दस दिन तक यूज़ कर सकते हैं। बेलन से हम पॉलीथीन के ऊपर हल्के हल्के हाथों से बेलते जाएँगे। kaju katli बनाना बहुत ही आसान है। सिर्फ़ थोड़ी बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमारी kaju katli बहुत ही परफेक्ट और market जैसे बनते हैं और ओरिजिनल मिठाई यहाँ पे बनकर तैयार होती है। मिठाई के मिश्रण को यहाँ पे हमने बेल लिया है। पॉलीथीन को हम ऊपर से निकाल देंगे। अब इसे हम नाइफ की सहायता से डायमंड शेप देंगे। kaju katli डायमंड शेप में बनती है और ये बहुत प्यारी लगती है। यहाँ पे हम चांदी का वर्क का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि चांदी का वर्क स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता है, सिर्फ़ वो सजावट के लिए अच्छा माना जाता है। नाइफ की सहायता से हम लंबा लंबा काटते हुए पूरी तरह काजू का शेप, kaju katli का शेप दे देंगे। यह मिठाई आपको बहुत पसंद आएगी, एक बार ज़रूर बनाइए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब।